नमस्कार, Hindi sahitya warta में आप हैं इस वक्त सुभाष ठाकुर के साथ। दोस्तों J R F two thousand twenty one की तैयारियों के अंतर्गत हम U G C NET paper 1 की एक्सपेक्टेड क्वेश्चन सीरीज़ कर रहे हैं और आज हमारा इसमें सातवां दिन है। इससे पहले हमने छः लेक्चर्स इसमें कर लिए हैं जिसमें हमने लगभग दस दस प्रश्नों को हर एक वीडियो में डिस्कस किया हुआ है। अगर आपने अभी तक वो वाले लेक्चर्स नहीं देखे हैं तो आप हमारी जो इकाई छः सॉरी हमारी जो प्लेलिस्ट बनी है आपके U G C NET paper 1 के नाम से, उसको आप देख सकते हैं, जो हमारे छः इससे पहले और लेक्चर्स हो चुके हैं। तो ये सीरीज़ यूं ही लगातार चलती रहेगी दोस्तों, तो आप बने रहिए Hindi sahitya warta चैनल के साथ। और इसके साथ ही साथ अगर आप यूजीसी नेट हिंदी विषय से तैयारियां कर रहे हैं या हिंदी का आपका नेट की परीक्षा है तो आप Hindi sahitya warta चैनल के साथ जुड़ सकते हैं। यहाँ पर हम कंप्लीट जो है तैयारियां करवा रहे हैं और बहुत सारे लेक्चर्स हमारे इससे पहले उससे उसके रिगार्डिंग भी हो चुके हैं। मेनली हमारा जो चैनल है और हमारी जो तैयारियां हैं वो हिंदी विषय की ही हैं, तो आप चाहें तो हमारे साथ जुड़ के हिंदी विषय से नेट की तैयारियां अच्छे से कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, आज के लेक्चर की शुरुआत कर लेते हैं और सबसे पहला प्रश्न जान लेते हैं कि क्या है। तो यहाँ पर देखिए सिक्सटी फर्स्ट जो क्वेश्चन है ये पूछा गया है कि संगत कथन बताइए। तो आपका शिक्षण से इस क्वेश्चन को रखा गया है कि आपका जो टीचिंग एप्टीट्यूड है वहाँ से प्रश्न है। देखिए टीचिंग और जो आपका दूसरा रिसर्च है ये बहुत ही ज़्यादा मायने रखता है फर्स्ट पेपर में और इनसे आपको बहुत ज़्यादा प्रश्न पूछे जाते हैं और देखते हैं आपकी इस तरीके के एलिमिनेट करने के लिए आपको ज़्यादा प्रश्न दिए जाते हैं। तो यहाँ पर प्रश्न देखिए क्या पूछा गया है कि आपने संगत कथन बताना है। तो सबसे पहले लिखा गया है कि शिक्षण अधिगम प्रक्रिया की क्या है, उद्देश्यपूर्ण दिशा है। तो यह बिल्कुल सही बात है और ये शिक्षण की जो परिभाषा है या डेफिनेशन ऑफ टीचिंग भी इसको कहा जाता है कि जो आपका शिक्षण अधिगम क्या है ये उद्देश्यपूर्ण दिशा है, है ना, क्योंकि जो आपका शिक्षण है उससे आपको क्या क्या वो उद्देश्य, वो उद्देश्यपूर्ण है वो एक तरीके से, है ना, बिना उद्देश्य के कोई भी शिक्षण नहीं माना जाता। ठीक है, नेक्स्ट देखिए शिक्षण एक योजनाबद्ध गतिविधि है। तो ये भी क्या है, ठीक है कि आपका जो शिक्षण माना जाता है इसको क्या माना जाता है, एक जो योजनाबद्ध इसको गतिविधि माना जाता है, बिल्कुल सही बात है। और इसकी जो प्रभावशीलता है देखिए ये किस बात पर निर्भर करती है कि जो शिक्षार्थी है या जो विद्यार्थी विद्यार्थी हैं वो कितनी आसानी से आपके जो विषय वस्तु है उसको ग्रहण करते हैं। तो इसी चीज़ के लिए आपका जो शिक्षण है इसको क्या माना जाता है कि एक योजनाबद्ध गतिविधि मानी जाती है और इसकी प्रभावशीलता के कारण ही वो बच्चा समझता है कि वो बच्चे के लिए कितना सुगम है और कितनी सरलता से और आसानी से और कितने जल्दी वो चीज़ों को सीखता है। ठीक है, नेक्स्ट देखिए कि शिक्षण पूर्व निर्धारित उद्देश्यों को प्राप्त करने के लिए शिक्षार्थी, शिक्षक और अन्य चरों को व्यवस्थित तरीके से संगठित करने की प्रक्रिया है। तो देखिए ये क्या बोल रहा है कि जो शिक्षण है वो जो पूर्व निर्धारित उद्देश्य हैं उनको प्राप्त करने के लिए कि शिक्षण के जो उद्देश्य हैं वो पहले से ही क्या है, निर्धारित हैं और उनको प्राप्त करने के लिए जो शिक्षार्थी है या जो विद्यार्थी है और शिक्षक है और अन्य जो चर होते हैं उनको व्यवस्थित तरीके से संगठित करने की वो क्या है, एक प्रक्रिया मानी जाती है। तो ये वाला कथन भी अपने आप में सही है। तो सबके सब ये कथन कहाँ से रखे गए हैं, देखिए ये शिक्षण की जो परिभाषा है, डेफिनेशन से है, उसमें से ही पूछा गया है। लेकिन इसके अलावा और भी चीज़ें आती हैं, जैसे शिक्षण के अंतर्गत देखिए कि ये जो आपका शिक्षकों द्वारा छात्रों को प्रदान किए गए जो अनुभव हैं उसके आधार पर उनमें अपेक्षाकृत हम देखते हैं कि कोई जो स्थायी परिवर्तन लाने की प्रक्रिया का नाम भी क्या है, शिक्षण है। ठीक है, और इसके साथ ही साथ जो शिक्षण है, देखिए ये जो आपका ज्ञान अनुभव जो और आपके वैज्ञानिक जो सिद्धांत हैं उनका दक्षता से क्या करना है, समाज के लिए उपयोग में लाए जाना भी आपका शिक्षण के अंतर्गत आता है। और जिसमें जो विद्यार्थियों को सिखाने के लिए क्या है, अनुकूल वातावरण तैयार किया जाता है। तो ये भी शिक्षण की परिभाषाओं में से एक प्रमुख परिभाषा मानी जाती है। ठीक है, साथ ही साथ हम देखते हैं कि शिक्षण के द्वारा जो है छात्र, जो शिक्षण क्या है, छात्रों द्वारा जो वांछित ज्ञान है और कौशल है उसको सीखने और ग्रहण करने की जो ये प्रक्रिया मानी जाती है। ठीक है, तो ये था दोस्तों पूरा का पूरा शिक्षण, उसकी परिभाषा और कौन-कौन सी चीज़ें उसमें होती हैं, तो वो मैंने आपके बीच में रख दी हैं। तो इस वाले प्रश्न का जो सही उत्तर होगा देखिए वो होगा उपरोक्त सभी। चलिए अगला प्रश्न हम देख लेते हैं। प्रश्न संख्या 62 है। देखिए अधिगम की विशेषता नहीं है। तो देखिए शिक्षण और अधिगम एक दूसरे से परस्पर जुड़े हुए हैं और यहाँ पर बहुत सारे विद्यार्थी कंफ्यूज हो जाते हैं। ठीक है, हालांकि हमने पहले ही लेक्चर में या दूसरे लेक्चर में इसके बारे में बता दिया था। अगर आपने अभी तक वो वाले लेक्चर्स नहीं देखे हैं तो आप एक बार उनको ज़रूर देख लीजिएगा ताकि यहाँ पर आपको ज़्यादा दिक्कत ना रहे। तो यहाँ पर देखिए क्या पूछा गया है कि अधिगम की जो विशेषता नहीं है वो कौन सी है। तो सबसे पहले लिखा गया है देखिए अधिगम व्यवहार के हर पक्ष को प्रभावित करता है। तो क्या कहते हैं ये कि आपका जो अधिगम है वो व्यवहार के हर पक्ष को प्रभावित करता है। तो ये बात क्या है, बिल्कुल सत्य है। नेक्स्ट देखिए अधिगम का अर्थ है ज्ञान प्रदान करना तथा अनुभव को साझा करना। तो ये बात क्या है, ये बिल्कुल गलत बात है। क्यों? क्योंकि अधिगम का जो अर्थ होता है ये ज्ञान प्रदान करना नहीं बल्कि यहाँ पर क्या आएगा, प्राप्त करना आएगा, लर्निंग जिसको कहते हैं। तो यहाँ पर देखिए शब्दों का ही हेर फेर है, थोड़ा सा इधर उधर हो गया और आपका प्रश्न पूरा का पूरा गलत हो सकता है। तो इसलिए आपने जो इंस्ट्रक्शन होती है देखिए एग्जाम से पहले लिखी भी होती हैं आपके प्रश्न पत्र में कि आप प्रश्न पत्र को जो है सही तरीके से पढ़ें, ठीक है, ध्यानपूर्वक पढ़ें। तो वही चीज़ हम क्या कर देते हैं, कई बार हड़बड़ाहट में जल्दी जल्दी कर लेते हैं। और मैं बार बार ये चीज़ कहता हूँ कि फर्स्ट पेपर जो है वो आराम से करें, सोच समझ के करें, ठीक है। तो अधिगम का अर्थ है ज्ञान प्राप्त करना, ना कि ज्ञान प्रदान करना तथा अनुभव को साझा करना, ठीक है। तो ये क्या है, ये अपने आप में गलत हो जाएगा। अधिगम का अर्थ है ज्ञान प्राप्त करना, साथ ही साथ याद करना और जो आपके अनुभव हैं देखिए उनको संगठित और और ज़्यादा उनको निखारना, मतलब ठीक है, एक विद्यार्थी का काम क्या होता है, लर्नर, हम सब क्या है आखिर तक हम लर्नर ही रहते हैं ना। तो इसीलिए तो नीचे आप लिखें, देखिए अगला जो पॉइंट है भी कि अधिगम क्रिया है एक क्रियाशील पद्धति है और ये जीवन पर्यंत चलती रहती है। तो यहाँ पर देखिए इस लाइन के साथ कैसे कनेक्ट करेंगे कि अधिगम का अर्थ है आपका ज्ञान प्राप्त करना और जो आपने ज्ञान प्राप्त किया है उस ज्ञान को आपने लगातार परिष्कृत करते रहना है, नरिश करते रहना, मतलब एक तरीके से, ठीक है। तो दूसरा इसमें क्या हो जाएगा, अपने आप में गलत हो जाएगा और बाकी सारे इसमें क्या है, सही है। यह ज्ञान, बोध तथा संकल्प शक्ति द्वारा ही संभव है, तो ये भी अपने आप में सही कथन है। क्लियर है दोस्तों। तो ये थे, ये था प्रश्न संख्या 62। अगला प्रश्न हम देख लेते हैं, सिक्सटी थर्ड क्वेश्चन है। देखिए सी ए आई किसका संक्षिप्त नाम है? तो देखिए सी ए आई ये कंप्यूटर से रिलेटेड है, है ना, आई सी टी से। तो इसके संबंध में भी आपको थोड़ी बहुत जानकारी रखना बहुत ज़रूरी है, ठीक है। तो इस तरीके की जो फुल फॉर्म्स हैं ये बहुत ज़्यादा तो नहीं, लेकिन फिर भी कहीं ना कहीं पूछी जाती है। आप देखते हैं कि इतने ज़्यादा परीक्षाएं होती हैं फर्स्ट पेपर की, है ना, हर दिन अलग-अलग तरीके से प्रश्न पूछा जाता है। दो शिफ्टों में अगर पेपर फिर से होता है इस बार तो बहुत ज़्यादा क्वेश्चन बनने की संभावना है। तो इस तरीके के प्रश्न हो सकता है पूछ लिया जाए। तो यहाँ पर देखिए कंप्यूटर असिस्टेड इंस्ट्रक्शंस, तो पहला ही इसका जो सही आंसर होगा, ठीक है, जो आपका कंप्यूटर सहायक जो निर्देश, ठीक है, ये है इसका सही मतलब, ठीक है। तो विकल्प नंबर एक इसका सही उत्तर होगा। कंप्यूटर असिस्टेड इंटेलिजेंस नहीं होगा और कंप्यूटर एनालाइज्ड जो इंस्ट्रक्शंस है ये भी नहीं है, कंप्यूटर एप्लीकेशन इंस्ट्रक्शन भी नहीं है। सही जो उत्तर है देखिए कंप्यूटर असिस्टेड इंस्ट्रक्शंस, ठीक है, इंस्ट्रक्शन है ना, क्लियर है। चलिए अगला प्रश्न हम देख लेते हैं। प्रश्न संख्या यहाँ पर है 64। तो देखिए ये प्रश्न भी अपने आप में बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है। आप देखते हैं कि इस तरीके से जो आपका स्वयं है या फिर स्वयं प्रभा है, इनसे कुछ ना कुछ प्रश्न आपको ज़रूर पूछे जाते हैं। तो यहाँ पर देखिए क्या पूछा गया है, स्वयं को किन उद्देश्यों से तैयार किया गया है, ठीक है। तो स्वयं देखिए आपका जो एक तो सबसे पहली बात ये आती है कि इसकी फुल फॉर्म क्या है, आपको ये भी पता होना चाहिए कि study web of active learning for young aspiring minds, ठीक है। एक बार मैं फिर से आपको बता देता हूँ, study webs of active learning for young aspiring minds, ये चीज़ आपने याद रख लेनी है कि इसका जो पूर्ण रूप क्या है ये है, ठीक है। कई बार आपने देखा होगा कि परीक्षा में इसको इस तरीके से पूछा गया है, है ना। फिर आगे देखिए कि आपका जो ये पूछ क्या रहा है कि इसको किन उद्देश्यों से तैयार किया गया है। तो स्वयं जो है देखिए ये भारत सरकार द्वारा आरंभ किया गया एक कार्यक्रम है जिसमें हम क्या है शिक्षा और उसके नीति है ना के जो आधारभूत सिद्धांत हैं उसके जो उद्देश्य हैं उनको प्राप्त करने के लिए इसका तैयार किया गया है। ठीक है, तो कौन-कौन से वैसे उद्देश्य हैं जिस जिन उद्देश्यों से इसको तैयार किया गया है, देखिए आपके स्वयं को तो तीन है मेनली वो। एक तो ये चीज़ है कि कितने उद्देश्यों को, है ना, प्रमुख तीन आधारभूत सिद्धांत हैं जिसमें आपका सबसे पहले आता है पहुंच, फिर उसके बाद निष्पक्षता और फिर उसके बाद गुणवत्ता। तो विकल्प नंबर सी इसका क्या होगा, बिल्कुल सही आंसर होगा कि तीन जो इसके सिद्धांत हैं, इन सिद्धांतों को या इन आधारभूत सिद्धांत हैं, है ना, जिन उद्देश्यों से इसको तैयार किया गया है। तो सबसे पहले आपका पहुंच है, फिर निष्पक्षता है और फिर गुणवत्ता है। ठीक है, और इस प्रयास का जो उद्देश्य है देखिए सबसे अधिक जो है वो वंचित सहित सभी को श्रेष्ठ शिक्षण अधिगम साधन उपलब्ध करवाना है, आपका जो ऑनलाइन एजुकेशन है। ठीक है, तो ये था इसका सही आंसर, पहुंच, निष्पक्षता, गुणवत्ता। दूसरा आपको इसकी फुल फॉर्म भी पता होनी चाहिए और इससे रिलेटेड जो अन्य चीज़ें हैं उनके बारे में भी थोड़ी सी चीज़ें आप एक बार ज़रूर पढ़ के जाइएगा। चलिए अगला प्रश्न हम देख लेते हैं। प्रश्न संख्या 65 है देखिए यहाँ पर। तो इसमें ये पूछा गया है, इसमें थोड़ा सा कंफ्यूज आपने नहीं होना है, ये प्रश्न नंबर है, आगे से हमारा प्रश्न यहाँ से शुरू होता है। तो ये देखिए क्या लिखा है, 28 है, उसके बाद 33 है, फिर 31 है, फिर 36 है, फिर साइन ऑफ इंटेरोगेशन है, उसके बाद उनतालीस, सैंतीस और बयालीस और 40। तो ये आगे ये सीरीज़ इस तरीके से चलती रहेगी। तो आपने बीच में जो लुप्त संख्या है उसको देखना है कि वो कौन सी होगी। तो इससे पहले भी हमने इस तरीके के बहुत सारे नंबर सीरीज़ वाले प्रश्न कर लिए हैं। हर एक लेक्चर में हमने अलग-अलग तरीके से प्रश्न को रखा हुआ है। अगर आप चाहते हैं कि उन लेक्चर्स को आप एक बार देखें तो जितने भी तरीके से प्रश्न बनने की संभावना रहती है वो सब तरीकों को हम यहाँ पर प्रश्नों के ज़रिए कर रहे हैं। तो यहाँ पर देखिए 28 के बाद है 33, तो 28 में अगर हम 5 जोड़ देंगे तो देखिए कितना हो जाएगा, 33 हो जाएगा। ठीक है, 33 माइनस दो, ठीक है, तो यहाँ पर 33 माइनस दो हम करेंगे तो 31 हो जाएगा। ठीक वैसे ही ये सीरीज आगे चलती रहेगी। देखिए यहाँ पर हमने क्या किया, 5 जोड़ दिए, यहाँ पर हमने माइनस कर दिए 2। फिर से दोबारा हमने अब क्या करना है, जो आपका इकतीस है देखिए यहाँ पर लिख दिया हमने 31 जो यहाँ आया था, इसमें हमने प्लस कर देना है 5, तो ये कितना हो जाएगा, 36 हो जाएगा। ठीक है, अब बारी क्या आई है आपकी, जो माइनस दो को करने की बारी आई है। ठीक है, तो माइनस दो अगर छत्तीस से कर देंगे तो इसका कितना आंसर आ जाएगा, चौंतीस आंसर आ जाएगा। तो पहले इसमें देखिए पाँच को क्या किया गया है, प्लस किया गया है, फिर माइनस दो किया गया है। ठीक है, फिर दोबारा इसी तरीके से ये क्रम चलता रहेगा और आपका सही आंसर आता रहेगा। चाहे इस सीरीज़ को आप कितना भी आगे बढ़ा लें, ये इस तरीके से ही आता रहेगा। पहले प्लस करना है, फिर माइनस दो करना है। ठीक है, तो ऐसे ही देखिए यहाँ पर चौंतीस आ जाता तो प्लस उसमें फाइव करेंगे तो थर्टी नाइन आ जाएगा, थर्टी नाइन में दो हम माइनस कर देंगे तो थर्टी सेवन होगा। क्लियर है, तो इसलिए इसका जो सही उत्तर होगा देखिए ये थर्टी फोर होगा। तो नंबर सीरीज वाले प्रश्नों में जो जो ट्रिक्स या जो जो फॉर्मूले हैं वो आपको डे बाय डे हम लगातार बता रहे हैं। तो आप चाहें तो पहले के लेक्चर्स को भी देख सकते हैं। अगला प्रश्न हमारा है, देखिए ये भी इसी तरीके का ही है, थोड़ा सा है और बहुत ही सिंपल सा प्रश्न है, इसमें थोड़ा सा दिमाग लगाने की ज़रूरत है। अगर आप इसको सही तरीके से समझ के करेंगे तो आप इसको कर सकते हैं। थोड़ा सा आप टाइम ले लीजिए चाहे इसको देखने का। तो यहाँ पर देखिए एक साइन ऑफ इंटेरोगेशन बिल्कुल सेंटर में लगा है कि यहाँ पर कौन सी संख्या आएगी, ठीक है। तो सबसे पहले है देखिए आठ, तो इसमें आपने कुछ भी नहीं करना था, सिंपली आपने दो माइनस कर देने हैं। यहाँ भी आपने दो माइनस कर दिए तो कितना आ गया देखिए, आठ में से दो काट दिया छः रह गया, छः में से दो काट दिए चार रह गया, ठीक है ना। यहाँ पर अब क्या करना है आपने, तीन है और सात है, तो बीच में देखिए क्या आ जाएगा आपका, पाँच आएगा। यहाँ पर आपने क्या करना था, सिर्फ और सिर्फ प्लस कर देना है, ठीक है। तो तीन प्लस दो पाँच आ जाएगा, ठीक है, पाँच प्लस दो सात आ जाएगा और ये इस तरीके से ठीक हो जाएगा। तो यहाँ पर भी देखिए क्या किया गया है, प्लस टू किया गया है, ठीक है। तो इस तरीके से ये चौदह प्लस दो सोलह, सोलह प्लस दो अट्ठारह आ जाएगा। तो सही जो आंसर होगा देखिए यहाँ पर, यहाँ पर क्या आएगा आपका, पाँच आएगा। क्लियर है। तो ये था, बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है, छोटा सा क्वेश्चन है, लेकिन कई बार हम ऐसे ही प्रश्नों में अटक जाते हैं कि यार अब यहाँ पर क्या किया जाए, तो वहाँ पर बिल्कुल भी कंफ्यूज नहीं होना है। चलिए अगला प्रश्न हम देख लेते हैं। प्रश्न संख्या यहाँ पर है सिक्सटी सेवन। तो ये पूछा गया है देखिए इंटरनेट एथिकल प्रोटोकॉल को क्या कहा जाता है। तो देखिए एक तो आपकी ये चीज़ है कि आपका जो इंटरनेट एथिकल प्रोटोकॉल है उसको क्या कहा जाता है, सीधे ही पूछा गया है। तो देखिए ये है आपका न कि नेट प्रोटोकॉल बल्कि नेट एथिक्स भी नहीं है और नेट जो मॉरलिटी है वो भी नहीं है, इसको कहा जाता है आपका नेटिकेट। तो देखिए नेटिकेट से आप क्या समझते हैं कि जो इंटरनेट पर अच्छे ढंग से जो कार्य करने का एक शिष्टाचार है ये, है ना, कि आप इंटरनेट पर किस तरीके से काम करते हैं उसमें कोई गलत चीज़ तो आप नहीं कर रहे हैं, इसको कहा जाता है आपका नेटिकेट, ठीक है, एथिक्स मतलब, है ना। तो इंटरनेट एथिकल इसको जो प्रोटोकॉल है इसको क्या कहा जाता है, नेटिकेट कहा जाता है, ना कि नेट एथिक्स। इसमें थोड़ा सा ध्यान रखना है क्योंकि ये बहुत ही ज़्यादा कंफ्यूजिंग हो सकता है, ठीक है। मतलब जो आप शिष्टाचार की बात करते हैं किस पे, इंटरनेट पे, है ना, तो उसको हम नेटिकेट कहेंगे। चलिए अगला प्रश्न देखिए, प्रश्न संख्या 68 है, निम्नलिखित में से किस वर्ष में केंद्रीय शिक्षा सलाहकार board C A B E CABE, है ना, की स्थापना की गई थी। तो कैब का काम क्या है ये आप मुझे कमेंट सेक्शन में जाकर बता सकते हैं। अगर आपको नहीं मालूम तो भी आप कमेंट सेक्शन में जाकर हमसे पूछ सकते हैं, वहाँ पर हम अगले लेक्चर में हम इसके ऊपर भी आपको पूरा एक तैयार करके देंगे। यहाँ पर देखिए कि स्थापना इसकी कब की गई थी केंद्रीय शिक्षा सलाहकार बोर्ड की। तो इसका जो सही उत्तर होगा देखिए ये होगा 1925, विकल्प नंबर एक इसका क्या होगा, सही आंसर होगा, ठीक है। चलिए अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं, देख लेते हैं सिक्सटी नाइन्थ क्वेश्चन। यहाँ पर देखिए निम्नलिखित में से कौन सा मात्रात्मक अनुसंधान का सबसे अच्छा वर्णन है। तो देखिए क्या पूछा गया है, आपका जो मात्रात्मक अनुसंधान है उससे रिलेटेड आपका ये प्रश्न।
रखा गया है। ठीक है, मात्रात्मक अनुसंधान से आप क्या समझते हैं, आपका जो जिसको कहते हैं क्वांटिटेटिव रिसर्च। क्लियर है। तो यहाँ पर देखिए पहले लिखा है गैर संख्यात्मक तथ्यों का संग्रह करना, तो ये क्या है, गलत बात है। ठीक है, उसके बाद है देखिए शोधकर्ता द्वारा निरूपित उपकल्पनाओं की पुष्टि करने का प्रयास करना। तो प्रश्न को हमसे हमने ढंग से समझना है कि मात्रात्मक अनुसंधान का सबसे अच्छा वर्णन पूछा है। ठीक है, है ना, तो ऐसा नहीं है कि ये थोड़ा सा मिलता जुलता है, उसको नहीं है, जो बिल्कुल अच्छा है, बिल्कुल सटीक है, खोजपूर्ण अनुसंधान नहीं है। नेक्स्ट है देखिए अनुसंधान के लिए सिद्धांतों को स्थापित करने का प्रयास करना। तो ये चीज़ क्या है, ये सही चीज़ है। आपका जो मात्रात्मक या परिणामात्मक परिमाणात्मक जिसको कहा जाता है अनुसंधान, उसमें ये चीज़ आती है आपके क्वांटिटेटिव रिसर्च में। ठीक है, कि अनुसंधान के लिए सबसे पहले क्या किया जाता है, सिद्धांतों को स्थापित करने का प्रयास करना है। ठीक है, तो देखिए आपका जो मात्रात्मक अनुसंधान है, है ना, वो स्वभाव से निगमन का ही रूप है। तो इससे पहले हमने एक बार आपका गुणात्मक रिसर्च के बारे में बात कही थी, है ना, जो आपका क्वालिटी क्वालिटेटिव रिसर्च है कि वो किस तरीके का है, किस अनुसंधान माना जाता है उसको, अनुसंधान को क्या माना जाता है, आगमन का रूप माना जाता है। लेकिन आपका जो मात्रात्मक अनुसंधान है देखिए ये माना जाता है आपका निगमनात्मक का रूप, निगमन का रूप माना जाता है इसको। ठीक है, इसमें जैसे आपकी पहले जो उपकल्पना जिसको हाइपोथेसिस का निर्धारण होता है और उसमें सिद्धांत भी पहले से ही निर्धारित होते हैं आपके मात्रात्मक में, और ये जो शोध है आंकड़ों पर आधारित होता है और इसका जो निष्कर्ष भी आंकड़ों के द्वारा ही निर्धारित किया जाता है या होता है। ठीक है, जो आपका ये शोध है देखिए ये आदेशात्मक है तथा निगमन पद्धति पर आधारित होता है, ये चीज़ आपको मैं पहले ही कह चुका हूँ। तो ये था आपका जो मात्रात्मक अनुसंधान है। गुणात्मक अनुसंधान के बारे में हम पहले ही विचार कर चुके हैं, और जो ये मात्रात्मक और गुणात्मक अनुसंधान है देखिए ये किसके अंतर्गत आते हैं, ये आते हैं आपके प्रक्रिया के आधार पर अनुसंधान का वर्गीकरण हम जब करते हैं तो उसके आधार पर इसका वर्गीकरण तीन तरीके से होता है, मात्रात्मक, गुणात्मक और मिश्रित अनुसंधान। ठीक है, तो ये था आपका classification of research on the basis of process. Clear है। चलिए अगला प्रश्न हम देख लेते हैं। आखिरी जो प्रश्न है देखिए आज का, ये है सेवेंटी सेवेंटियथ, एक शोध अध्ययन की गुणवत्ता किस आधार पर मूल्यांकन किया जाता है। शोध की जो गुणवत्ता है किस आधार पर उसका मूल्यांकन किया जाता है। तो प्रकाशन का स्थान भी इसमें नहीं होगा, अनुशंसाओं की जो कार्यान्विति है होने पर भी नहीं, और आखिरी देखिए उपरोक्त में से कोई भी नहीं, तो ये भी इसमें गलत होगा। इसका जो सही आंसर है देखिए ये है जिस कठोरता से इसको लागू किया जाता है उसकी गुणवत्ता, उसी आधार पर उसका मूल्यांकन किया जाता है। तो विकल्प नंबर तीन इसका क्या होगा, बिल्कुल सही आंसर होगा। तो ये थे दोस्तों आज के दस प्रश्न। अगर इन दस प्रश्नों में कुछ गलतियां हैं तो आप हमें कमेंट सेक्शन में जाकर बता सकते हैं।
और इसके अलावा अगर आपको कुछ और चीज़ है या आपके कोई सुझाव है तो वो भी आप हमारे साथ साझा कर सकते हैं। तो फिलहाल आज के लिए इतना ही दोस्तों। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के बीच में शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो फिर मिलेंगे नई ऊर्जा नई स्फूर्ति के साथ। तब तक के लिए शुक्रिया। जय हिंद।